वॉशिंग मशीन सही वास्तु दिशा में रखें और कपड़ों के साथ मन का मैल भी धो लें। अब आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि क्या वास्तु में इस बात का भी महत्व है कि वॉशिंग मशीन किस दिशा में रखी हुई है? तो इसका उत्तर है हाँ। विभिन्न दिशाओं में रखी हुई वॉशिंग मशीन आपके जीवन में अलग अलग प्रभाव दिखाती है। वास्तु की सोलह दिशाओं में से जिस किसी भी दिशा में वॉशिंग मशीन रखी होती है, उस दिशा के जो गुणधर्म अर्थात एट्रीब्यूट्स होते हैं, उनके अनुसार वह आपके जीवन में अच्छा या बुरा प्रभाव उत्पन्न करती है। जहाँ तक मन के मैल को धोने की बात है तो वास्तु में एक दिशा ऐसी भी है जो कपड़ों के साथ साथ आपके मन के मैल को भी धो देती है। वास्तु की सोलह दिशाओं में से वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट, इन दोनों दिशाओं के बीच में एक दिशा है जिसे हम वेस्ट नॉर्थ वेस्ट अथवा पश्चिम उत्तर पश्चिम या डब्ल्यू एंड डब्ल्यू भी कहते हैं। जब वॉशिंग मशीन इस दिशा में रखी जाती है तो वह हमारे मन के विकारों को निकालकर उसे भी साफ कर देती है। अनेकों बार व्यक्ति अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाता है और उन्हें अंदर ही अंदर रखता है और इस कारण से उसके मन में एक तरह का एक मेंटल क्लटर या एक इमोशनल ब्लॉकेज पैदा हो जाता है। वेस्ट नॉर्थ वेस्ट दिशा मेंटल डिटॉक्सिफिकेशन की भी दिशा है, इसलिए जब वॉशिंग मशीन इस दिशा में रखी जाती है तो वह कपड़ों पर लगे हुए मैल के समान हमारे मन के इस कचरे को और कुंठित भावनाओं को भी धोकर बाहर फेंक देती है और धुले हुए कपड़ों के समान हमारे मन को भी बेदाग और स्वच्छ कर देती है।